हेलो दोस्तों, आप लोगों का स्वागत है पगला एक्सप्लेन चैनल पे। तो आज हम लोग एक और न्यू सीरीज को स्टार्ट करेंगे जिसका नाम है डेविल्स एडवेंट। तो चलिए जानते हैं इस एपिसोड की कहानी को बिना किसी देरी के। लेकिन दोस्तों, वीडियो को शुरू करने से पहले मैं बता दूं कि तुम्हें थोड़े से सब्र की जरूरत पड़ेगी, क्योंकि शुरू के कुछ चैप्टर सिर्फ बातों में निकल जाते हैं। एपिसोड की शुरुआत में हम लोग जेंग रेसिडेंट और मोवेन कॉमिक स्टूडियो को देखते हैं। स्टूडियो के अंदर जितने भी कलीग्स थे वो हमारे मेन कैरेक्टर की आखिरी आवाजें सुन रहे थे। रिकॉर्डिंग के अंदर फैन अपने कलीग से कहता है कि मुझे माफ करना कि मैंने तुम लोगों की बातें पहले नहीं सुनी, नहीं तो हम लोगों को आज का ये दिन देखना ना पड़ता। लेकिन मेरा शरीर अब और नहीं झेल सकता है, इसीलिए मैं तुम लोगों से अलविदा कहना चाहता हूँ। और मुझे इस बात की बहुत खुशी है कि हम सभी ने मिलके बहुत सी कहानियां और बहुत से कैरेक्टर बनाए हैं। और मैं पूरे दिल से तुम लोगों को दुआ करता हूँ कि तुम अपनी लाइफ में सक्सेसफुल और एक हेल्दी लाइफ जियो। जिसे के साथ रिकॉर्डिंग वहीं पे खत्म हो जाती है। जिसके बाद फैन अपने कॉमिक कैरेक्टर्स को देखते हुए कहता है कि आखिरकार मैंने इतने सारे कैरेक्टर्स बना दिए और इतने सारे डीमंस बनाए और अब मैं अपनी लाइफ की आखिरी सीमा तक आ गया हूँ और तुम ही लोग हो जो मेरे साथ आखिर तक हो। लेकिन मुझे ये मरने की फीलिंग बिल्कुल भी बुरी नहीं लग रही है, बल्कि मुझे तो अच्छा लग रहा है और धीरे धीरे मेरा मन क्लियर होता जा रहा है। जिसके बाद फैन अपने किसी एक कॉमिक कैरेक्टर के रूप में दोबारा पैदा हो जाता है, या यूं कहा जाए कि वो अपने कॉमिक वर्ल्ड के अंदर ही ट्रांसफर हो चुका है। फैन जैसे ही अपनी आंखें खोलता है तो मेड जो उसकी सेवा कर रही थी वो भागते हुए चली जाती है सबको ये बताने के लिए कि मास्टर जाग चुके हैं। लेकिन फैन जैसे ही उठता है तो उसे समझ में आ जाता है कि वो अपने कॉमिक वर्ल्ड के अंदर ट्रांसफर हो चुका है। जिसके बाद फैन अपने कपड़े पहन लेता है और उसे पता चलता है कि ये बॉडी भी कमजोर है, लेकिन उसकी पहले वाली बॉडी से तो कम कमजोर है। फिर कमरे के अंदर कोई आता है जिसको देख के फैन काफी हैरान हो जाता है, क्योंकि वो और कोई नहीं उसी की कॉमिक की एक फीमेल कैरेक्टर थी जिसका नाम फेंग सी नियांग था, जिसको हम लोग नियांग कहेंगे। नियांग जैसे ही फैन को वहाँ पे खड़ा देखती है तो वो जाके उसे लिपट जाती है। लेकिन फैन इस बात से काफी हैरान हो जाता है और वो नियांग को थोड़ा सा पीछे कर देता है, जिससे नियांग को लगता है कि मास्टर गुस्सा हो गए हैं, इसीलिए वो जल्दी से पीछे हटके मास्टर से माफी मांगने लगती है। जिसके बाद नियांग फैन को बाकी लोगों से मिलवाने के लिए ले जाती है और नियांग सबसे पहले जिस बंदे से उसको मिलवाती है तो फैन उसको देख के और भी ज्यादा हैरान हो जाता है, क्योंकि वो कैरेक्टर और कोई नहीं उसी की कॉमिक का एक कैरेक्टर था जिसका नाम मिंग था और वो एक वैम्पायर है। नियांग मिंग से कहती है क्या तुम मास्टर को ग्रीट नहीं करोगे? जिसके बाद मिंग अपना मुंह बनाते हुए अपने मास्टर को ग्रीट करता है। निंग फैन को वहां से ले जाते हुए कहती है कि उसके ऊपर ध्यान मत दो, मिंग हमेशा ही बिगड़ा हुआ रहा है। लेकिन फैन अपने मन में यही सोच रहा था कि उसके कॉमिक के अलग अलग कैरेक्टर सब एक ही वर्ल्ड के अंदर आ गए हैं, वो भी उसके साथ। तभी फैन और भी ज्यादा हैरान हो जाता है क्योंकि उसकी आंखों के सामने उसकी कॉमिक के दो और कैरेक्टर थे जिनका नाम लिटिल सांजी और वुड कटर फैनली था। और तभी वहां पे दो और कैरेक्टर आ जाते हैं जिनका नाम ज़ॉम्बी लियांग चेंग और ब्लैंड बई था।
और फैन अपने इतने सारे कॉमिक कैरेक्टर्स को एक ही जगह एक ही वर्ल्ड के अंदर देख के काफी ज्यादा हैरान हो जाता है। जिसके बाद हम उन सभी लोगों को एक साथ लंच करते हुए देखते हैं। लियांग अपने ग्लास को बो करती है और उन सभी से कहती है कि हमारे मास्टर जाग चुके हैं और हमारी बैकबोन हमारे पास फिर से वापस आ गई है। फैन अपने मन में सोचता है, क्या मास्टर, क्या बैकबोन, क्या तुम लोग अपने रोल हमेशा के लिए पूरे करने वाले हो। जिसके बाद फैन उन लोगों से कहता है कि यहाँ पे आए हुए छह महीने हो गए हैं और तुम लोग तो अब तक अपनी जिंदगी जीना भी सीख गए हो। लेकिन तभी ब्लैंड भाई फैन को बताता है कि ऑर्डिनरी वर्ल्ड के अंदर आने के बाद जैसे ही मास्टर कोमा के अंदर गए थे तो वो सभी लोग ऑर्डिनरी पर्सन बन गए हैं, जिससे फैन काफी हैरान हो जाता है क्योंकि कॉमिक के अंदर ये सारे कैरेक्टर डीमन किंग्स हुआ करते थे जो कि दहशत फैलाया करते थे और उनके लिए ऑर्डिनरी बनना किसी अजूबे से कम नहीं है। और फैन को अभी तक ये नहीं पता चला था कि ये सारे कैरेक्टर्स उसे मास्टर क्यों कह रहे हैं, जबकि फैन के पास तो कोई पावर भी नहीं है। जिसके बाद फैन उन लोगों से पूछता है कि मोवन कहाँ पे है, जिसपे नियांग उसे कहती है कि आप थोड़ी देर इंतजार कीजिए। जिसके बाद हमें पता चलता है कि मोवन एक ऐसा कैरेक्टर है जिसको फैन ने पर्सनली अपने हाथों से बनाया है, यानी कि मोवन फैन की क्रिएशन है जो उसके दिल में एक खास जगह रखता है और बाकी सारे कैरेक्टर्स फैन ने अपने कलीग्स के साथ मिलकर बनाए थे। जिसके बाद नियांग वहाँ पे एक बॉक्स लेके आती है जिसके अंदर एक छोटा सा पत्थर था और वो फैन को बताती है कि मोवन जैसे ही यहाँ पे आया तो उसने कहा कि उसके पास कोई भी फिजिकल बॉडी नहीं है और ना ही उसे खाने पीने की जरूरत है। जिसके बाद मोवन ने खुद को एक पत्थर के अंदर बदल लिया। फिर हम लोग फैन को देखते हैं जो मोवन से कहता है कि मैं जाग चुका हूँ, तो फिर तुम क्यों नहीं जागते हो, क्या तुम मेरी बेइज्जती इसी तरह से करते रहोगे। लेकिन तभी फैन को बाहर से कुछ टूटने की आवाज आती है और जब हम बाहर देखते हैं तब हम देखते हैं कि मिंग ने बॉल के टुकड़े से अपने हाथों के ऊपर एक कट खा लिया था। ली उसे कहता है कि तुम्हें नियांग के हाथों पट्टी करवा लेनी चाहिए, लेकिन मिंग उसे मना करता है और कहता है कि ये खुद ठीक हो जाएगा। लेकिन ली उसे कहता है कि हमारे पास कोई भी पावर नहीं है, हम लोग ऑर्डिनरी पर्सन हैं। लेकिन मिंग उसे याद दिलाता है कि वो एक वैम्पायर है और उसके हील होने की क्षमता नॉर्मल लोगों से कई गुना ज्यादा है और उसका हाथ लमसम तीन दिनों के अंदर ही ठीक हो जाएगा। जिसके बाद वहाँ पे फैन आता है और वो मिंग से कहता है कि मुझे तुमसे कुछ बात करनी है। जिसके बाद वो दोनों बात करने के लिए बाहर आ जाते हैं और मिंग फैन से पूछता है कि मास्टर आप मुझसे क्या बात करना चाहते थे, जिसपे फैन उसे एरिया के बारे में पूछता है, लेकिन मिंग उसे कहता है कि उसे एरिया के बारे में बिल्कुल भी जानकारी नहीं है। फैन उससे कहता है कि यहाँ पे आने के बाद ये जानकारी काफी जरूरी थी, लेकिन मिंग उसे कहता है कि आपके कोमा में जाने के बाद हमें इसकी जरूरत ही नहीं पड़ी। जिसके बाद मिंग फैन से कहता है कि आपको हमें डराने की जरूरत नहीं है। जिसके बाद मिंग फैन के सामने झुक जाता है और उसे अपनी रिस्पेक्ट देते हुए कहता है कि हम आपको अकेला कभी भी नहीं छोड़ेंगे, भले ही चाहे आप कोमा में ही क्यों ना चले जाएं। उन लोगों ने हमें छोड़ दिया था लेकिन आपने हमें नहीं छोड़ा और आपने हमारी कहानी हमेशा की तरह ही चालू रखी।
और दोस्तों अभी मुझे पूरी जानकारी तो नहीं है, लेकिन आगे के चैप्टर पढ़ने की वजह से मैं इस बात की गारंटी दे सकता हूँ कि शायद इन सभी कैरेक्टर्स को पता है कि फैन उनका क्रिएटर है और उन्होंने ही इन लोगों को बनाया है। जिसके बाद मिंग वहां से जाते हुए कहता है कि आपको ब्लैंड बे से इस बारे में पूछना चाहिए, उसे एरिया के बारे में काफी ज्यादा जानकारी है। फैन भी अपने मन में यही सोचता है कि शायद इन्हें पता है कि ये सभी कॉमिक कैरेक्टर्स हैं, इसीलिए शायद इन लोगों ने मुझे अपना लॉर्ड चुना है। जिसके बाद फैन मिंग को आखिरी बार शुक्रिया कहता है और तभी मिंग को अपने हाथों में कुछ महसूस होता है और जब वो अपना हाथ चेक करता है तब उसका हाथ एक ही झटके में हील हो चुका था। फिर हम देखते हैं कि फैन को इस दुनिया में कई दिन हो चुके थे और उसे अभी भी यकीन नहीं हुआ था कि वो जिस दुनिया के अंदर आया है वो बिल्कुल सामान्य है। जिसके बाद वो ब्लाइंड भाई के पास जाता है और उससे पूछता है, क्या तुम्हें सच में लगता है कि ये दुनिया बिल्कुल ऑर्डिनरी है? ब्लाइंड भाई उसे कहता है कि जब तक समय मैंने यहाँ पे बिताया है मुझे सब कुछ ऑर्डिनरी ही लगा है। तभी फैन की नजर एक घोड़े के ऊपर पड़ती है जो कुछ ज्यादा ही अजीब था और वो ब्लाइंड भाई से कहता है, जरा उस घोड़े को देखो, तुम्हें कहाँ से लगता है कि वो घोड़ा बिल्कुल ऑर्डिनरी है? जिसपे ब्लाइंड भाई कहता है कि मैं तो अंधा हूँ, कहाँ देख सकता हूँ। जिसके बाद फैन शाम को एक मीटिंग रखता है जिसके अंदर वो सभी लोगों को बुलाता है और वो अपने मन के अंदर सोचता है कि पिछली जिंदगी में उसे डरावनी चीजें बना के या देखने से थ्रिल मिलता था और एक क्रिएटर होने के नाते उसे इस फीलिंग के बारे में अच्छे से पता था, लेकिन इस दुनिया के अंदर फैन के पास कोई भी चीज नहीं है सिवाय इन सभी कैरेक्टर्स को छोड़ के जिसको वो गवा सके। इसीलिए फैन फैसला करता है कि वो इस दुनिया के अंदर कुछ ऐसा करेगा जिससे वो मजा आ सके, सिवाय इस काम के कि वो यहीं पे बैठे बैठे अपनी मौत का इंतजार करता रहे। जिसके बाद फैन उन सभी से कहता है कि अगर तुम एक बार खेलना बंद करते हो तो गेम ओवर हो जाता है, लेकिन अगर तुम लोग कुछ करते हो तो फिर तुम्हें इस बात का पछतावा बिल्कुल नहीं रहेगा। ब्लाइंड भाई फैन की बात को बहुत अच्छे से समझ जाता है और वो जल्दी से अपने प्लान को एग्जीक्यूट करना शुरू करता है। सबसे पहले वो लिटिल सांजी को गवर्नमेंट ऑफिस के अंदर भेजता है कुछ इन्फॉर्मेशन लाने के लिए, जिसके बाद वो ली को किसी ऐसी जगह को ढूंढने के लिए भेजता है जहां पे वो लोग रह सकें और वो खुद सिटी पेट्रोल कैप्टन की वाइफ के पास जाएगा उसकी मदद करने के लिए, क्योंकि सिटी पेट्रोल कैप्टन की वाइफ बच्चे न होने की वजह से परेशान है और वो नियांग को आज के कुछ खास गेस्ट की देखभाल करने के लिए भेज देता है। लेकिन वो लियांग चेंग और मिंग को नियांग की रक्षा करने के लिए भेजता है क्योंकि मास्टर ही पहला वो शख्स है जो कि नियांग को टच कर सकता है। फैन अपने मन में सोचता है कि मेरे उठने का ये सभी लोग इंतजार ही कर रहे थे और इन छह महीनों के अंदर ये लोग अपने सभी कामों को समझ गए हैं, लेकिन ये सभी मेरे ऑर्डर्स का इंतजार कर रहे थे और जब तक मैं ना उठता तो सभी चीजें इनके लिए मीनिंगलेस थी। जिसके बाद हम लोग मिन को देखते हैं जो कि फैन को सारी रिपोर्ट्स देता है कि वो सभी लोग क्या कर रहे हैं और वो फैन को ये भी बताता है कि नियांग जिन गेस्ट को लेने के लिए गई है वो काफी ताकतवर फैमिली से आते हैं और उनके अकेले बेटे ने गवर्नमेंट के अंदर जितने भी किंग्स थे उनको हिला के रख दिया है, इसीलिए वो लोग किसी भी कीमत पे नियांग को कोई भी गलती करने नहीं दे सकते हैं। और सबसे जरूरी बात कि नियांग ने पहले ही पैसों को ले लिया है, लेकिन नियांग के लिए किसी और आदमी के साथ सोना इम्पॉसिबल।
इसके बाद मिंग फैन से कहता है कि अगर आपको मदद करनी है तो एक तरीका है। फिर हम लोग देखते हैं कि मिंग ने वहां पे फैन को एक वाइन डिलीवर करने के लिए भेजा था। लियांग चेंग जैसे ही फैन को वहां पे देखता है तो वो फैन के ऊपर गुस्सा होने लगता है और उसे कहता है कि आपको यहाँ पे आने की जरूरत नहीं थी, क्योंकि मास्टर की सेफ्टी ही सबसे पहली प्रायोरिटी है, जिससे फैन समझ जाता है कि वो उसके लिए चिंतित है। जिसके बाद हम लोग घर के बाहर मिंग को देखते हैं जो कि अपने हाथों में एक सूजा लिए हुए था और वो उस सूजे को अपने दाहिने हाथ के अंदर घुसा देता है। जिसके बाद उससे खून तो निकलता है, लेकिन कुछ ही सेकंड के अंदर ही उसका हाथ फिर से हील हो जाता है, यानी कि मिंग के पास उसकी पावर्स वापस आ गई हैं और मिंग अब ऑर्डिनरी पर्सन नहीं रहा है। फिर हम लोग नियांग को देखते हैं जिसने अपनी अदाओं से गेस्ट को अपना गुलाम बना लिया था और वो उसे एक पुतले की तरह इधर उधर कंट्रोल करने लगती है। जिसके बाद हम लोग उस गेस्ट के सोल्जर को देखते हैं जो उसका बॉडीगार्ड बन के आया हुआ था और वो फैन को बिल्कुल भी अंदर जाने नहीं देता है। लेकिन जब लियांग चेंग उसे कहता है कि इसको शॉपकीपर ने खुद भेजा है तो फिर वो फैन को अंदर जाने की इजाजत दे देता है। फिर हम लोग नियांग को देखते हैं जिसने अपनी स्टॉकिंग उतार दी थी और उसने उस स्टॉकिंग को उस गेस्ट के गले के अंदर डाल दिया था और तभी वहां पे फन आता है जो कि उस वाइन के मटके को उस गेस्ट के सर के ऊपर ही फोड़ देता है और तभी नियांग भी उस स्टॉकिंग को एक गले की फंदे की तरह इस्तेमाल करती है और उस गेस्ट का गला घोटने लगती है। और तभी दरवाजा खोल के मिंग भी अंदर आ जाता है जो कि अपनी पावर्स का इस्तेमाल करते हुए बिजली की रफ्तार से आगे बढ़ रहा था और वो अंदर आते ही गेस्ट के कंधे के अंदर एक हेयर पिन घुसा देता है, जिससे वो गेस्ट वहीं पे गिर जाता है। नियांग कहती है क्या ये मरेगा तो नहीं? मिंग उसे कहता है कि मैंने सारी कैलकुलेशन कर ली थी, लेकिन तभी दरवाजा तोड़ के वो गार्ड भी अंदर आ जाता है जो कि अपनी तलवार लेके डायरेक्ट फैन की तरफ आगे बढ़ रहा था। लेकिन तभी हम लोग लियांग चेंग को देखते हैं जो कि अपना वेपन बाहर निकालता है और वो गार्ड के साथ हैंड टू हैंड फाइट करने को रेडी हो जाता है। लेकिन अचानक से उस बॉडीगार्ड की शॉट से ब्लू कलर की लाइट बाहर निकलने लगती है और वो बॉडीगार्ड अपनी शॉट को लियांग चेंग की बॉडी के अंदर घुसा देता है। लेकिन लियांग चेंग भी कुछ कम नहीं था और वो अपने वेपन को उस बॉडीगार्ड के सीने के अंदर घुसा देता है और इसी तरह से वो दोनों अपने अपने वेपन एक दूसरे की बॉडी के अंदर घुसा देते हैं और अचानक से उस सोल्जर से ब्लू लाइट बाहर निकलने लगती है। फिर उस ब्लू लाइट को देखते ही समझ जाता है कि ये और कुछ नहीं बल्कि दाऊ की है और वो अपने मन के अंदर सोचता है कि उन्होंने एक बड़ी मछली तो पकड़ी है, लेकिन वो मछली इतनी बड़ी है कि वो किसी इंसान को भी खा सकती है। इसके बाद वो गार्ड भागते हुए उस कमरे के अंदर जाता है जहां पे वो गेस्ट था, लेकिन वो गार्ड जैसे ही अंदर आता है तो उसके ऊपर मिंग अपनी सुपर नेचुरल एबिलिटी के साथ अटैक कर देता है। लेकिन वो सोल्जर मिंग के सीने के अंदर भी अपनी तलवार घुसा देता है और उसको दीवार के साथ लटका के उससे पूछता है कि तुम लोगों को यहाँ पे किसने भेजा है। लेकिन मिंग आगे से बस पागलों की तरह हंसता रहता है और जब फैन मिंग के दांतों को अच्छे से देखता है तब उसके वैम्पायर वाले दांत बाहर निकल आते हैं, जिनके साथ मिंग उस सोल्जर के ऊपर काट लेता है और उसको वहीं पे मार देता है। इसके बाद मिंग कहता है कि ये फीलिंग काफी जानी पहचानी सी है। इसके बाद मिंग अपने वैम्पायर वाले रूप में आता है और वो अपने दोनों पंखों को खोल लेता है, जिसको देख के वो तीनों काफी हैरान हो जाते हैं। लेकिन नियांग और चेंग अपने मन के अंदर सोचते हैं कि अगर उसकी ताकत वापस आ सकती है तो हमारी भी आ सकती है। जिसके कुछ दिनों बाद नियांग मिंग से पूछती है कि तुम्हारी पावर्स कब वापस आई थी, इसमें मिंग उसे बताता है कि वो परसों वापस आई थी, जिससे नियांग ये अंदाजा लगा लेती है कि मिंग की पावर्स मास्टर के जागने की वजह से वापस आई हैं और उसे ये भी पता चल जाता है कि अगर वो मास्टर के साथ अच्छे संबंध बनाती है तो उसकी भी पावर्स वापस आ सकती हैं। इसके बाद नियांग फैन के पास जाती है और उससे कहती है कि कल हमने जो मछली पकड़ी थी उसकी चिंता आप मत करिएगा, उसे हमारे हवाले कर दीजिए। इसके बाद हम लोग मिंग को देखते हैं जो कि अपने कॉफिन के अंदर लेटा हुआ था और उसके बाद जियांग चेंग भी था और उन्हीं लोगों के बीच में ब्लाइंड बई भी था। मिंग लोगों से कहता है कि एक मैं ही हूँ जो इस दुनिया के अंदर एक्साइटमेंट फील कर सकता है। ब्लाइंड भाई उन लोगों से कहता है कि शाम की रात बीतने के बाद दुनिया इसे पक्का एक सक्सेस से समझेगी और तुम दोनों अपने काम पूरे कर सकते हो, मैं तो चला उस पर्सन को इंट्रोगेट करने के लिए। लेकिन मिंग उसे कहता है कि क्यों ना हम लोग मास्टर को ही उसे पर्सनली इंट्रोगेट करने दें। लेकिन ब्लाइंड भाई कहता है कि मास्टर ऐसा कुछ भी नहीं करेगा, जब भी ऐसी चीजें आती हैं तो वो हमेशा मुझे ये सब करने के लिए देता है। लेकिन ब्लाइंड भाई मिंग से पूछता है कि तुम ही वो पर्सन क्यों हो जिसके पास सबसे पहले पावर्स वापस आई हैं, और क्या हमने प्रॉमिस नहीं किया था कि हम लोग रिजर्व एक्ट करेंगे, लेकिन तुमने चुपके से अपनी नाक इन सभी चीजों में घुसा दी। इसके बाद ब्लाइंड भाई वहां से चला जाता है। इसके बाद लियांग चेंग मिंग से पूछता है कि तुम और मास्टर ने चुपके से वहां पे क्या किया था। मिंग उसे बता देता है कि उसने अभी सिर्फ मास्टर के साथ बातें की थी और उसने मास्टर से ये कहा था कि वो उसे कभी भी अकेला नहीं छोड़ेगा। मिंग को इसी बात से अंदाजा लग जाता है कि अगर वो लोग फैन के हाथों से अपनी मान्यता यानी कि रिकॉग्नाइजेशन वापस पा लेते हैं तो उनकी पावर्स एक्टिवेट हो जाएंगी कि उन लोगों ने किसी तरह से फैन के साथ कोई कॉन्ट्रैक्ट कर लिया है, इसलिए उन लोगों को पूरे विश्वास के साथ फैन को अपना मास्टर मानना ही पड़ेगा, तभी उन लोगों को रिकॉग्नाइजेशन मिलेगी और उन लोगों की पावर्स एक्टिवेट होंगी। लियांग चेंग मिंग से कहता है कि मैं अभी के अभी जाके मास्टर को ढूंढता हूँ। फिर हम लोग फैन को देखते हैं जो कि नहा रहा था और वो अपने मन में सोचता है कि मैंने पहली बार किसी को मारा है, लेकिन मुझे बिल्कुल भी बुरा नहीं लग रहा है, बल्कि मुझे तो अच्छा लग रहा है, लेकिन इस दुनिया के अंदर अच्छा और बुरा कुछ भी नहीं है। तरह की चीजें जो मैं कर रहा हूँ और ये स्टाइल मुझे बिल्कुल सूट करता है और यही बिल्कुल सही है। जिसके बाद फैन की बाथटब के अंदर ही नींद लग जाती है और जब वह उठता है और अपने कपड़े पहनता है तब अचानक से उसके पीछे लियांग चेंग आ जाता है, जिसको देख के फैन काफी डर जाता है और वो इतना डर चुका था कि उसकी जान बस जाने ही वाली थी। जिसके बाद फैन लियांग चेंग से पूछता है कि तुम यहाँ पे क्यों आए हो और मुझसे क्या चाहिए। लेकिन लियांग चेंग आगे से कुछ कह ही नहीं रहा था तो फैन उसके कंधे के ऊपर हाथ रखता है और उससे कहता है कि अगर तुम्हें मुझसे कुछ बात करनी है तो तुम मुझसे कह सकते हो, मैं जानता हूँ कि मैं तुम्हारी कोई भी मदद नहीं कर सकता हूँ, लेकिन मैं तुम्हारी बातों को तो कम से कम सुन ही सकता हूँ। इसके बाद लियांग चेंग भी फैन के कंधे के ऊपर हाथ रखता है और उससे कहता है कि मास्टर प्लीज अगली बार आप कुछ ऐसा वैसा मत करिएगा। उस फैन को बिल्कुल कुछ समझ में नहीं आता है कि उसे क्या करना चाहिए, क्योंकि आधी रात के बीच में उसके सामने एक ज़ॉम्बी खड़ा है जो उसे अपनी चिंता दिखा रहा है। इसलिए फैन उससे कहता है कि मैं समझ गया और तुम जो चाहे वो कर सकते हो, मैं तो चला इंट्रोगेशन देखने के लिए और तुम जो चाहे वो कर सकते हो। इसके बाद फैन वहां से चला जाता है, लेकिन फैन जैसे ही वहां से जाता है तो लियांग चेंग अपने चेहरे के ऊपर हाथ रख लेता है और वो काफी शर्माने लगता है कि उसने फैन से ये सब कुछ कैसे कह दिया। लेकिन तभी उसे अचानक से कुछ महसूस होता है और उसे भी ऐसा लगता है कि उसकी पावर्स उसके पास वापस आ गई हैं।
जिसके बाद हम लोग ब्लैंड भाई और फैन को बातें करते हुए देखते हैं। ब्लैंड भाई फैन को बताता है कि वो लोग जिस एरिया के अंदर रह रहे हैं उसको हुताओ कहते हैं और ये काफी बड़ा एरिया आता है और इस पूरे जगह को यान किंगडम कहते हैं, जिसके अंदर भी छह छोटी सिटी आती हैं जिनको तुम लोग राज्य समझ सकते हो। और यान किंगडम की सौ सालों पहले से भी डेजर्ट के लुटेरों के साथ एक लड़ाई चल रही है, लेकिन इन सौ सालों में एक भी बार उन दोनों साइड से किसी के भी बीच में लड़ाई नहीं हुई है, क्योंकि रेगिस्तान के लुटेरों को संभालना काफी मुश्किल है और यान किंगडम अपनी ही समस्याओं में अभी तक फंसा हुआ है और बाकी छोटी कंट्रीज को बाकी सारे छोटे किंगडम्स ने कंट्रोल करके रखा हुआ है। जिसके बाद ब्लैंड भाई फैन को एक और दिलचस्प बात बताता है कि कल उन लोगों का जिससे मुकाबला हुआ था उसके पास जो दाव की थी वो कुछ भी नहीं थी। भाई उसे बताता है कि इस दुनिया के अंदर मार्शल आर्ट एग्जिस्ट करती है जिसके नौ ग्रेड हैं और जिनकी मुलाकात कल उनसे हुई थी उसका ग्रेड कुछ भी नहीं था। फैन ये सारी बातें जान के काफी एक्साइटेड हो जाता है और वो ब्लैंड भाई से कहता है कि तुमने प्लान बना लिया होगा, इसीलिए मुझे सब कुछ डिटेल में बताओ। ब्लैंड भाई अपना प्लान बताता है कि वो लोग सबसे पहले हुताओ सिटी के अंदर अपनी ताकत को बढ़ाएंगे जिससे कि वो लोग अपना कोर मजबूत कर सकें और दूसरा प्लान हमें अभी नहीं बताया जाता है। ब्लैंड भाई फैन से पूछता है कि अगर आपको हमसे कुछ भी कहना हो तो कह दीजिएगा। फैन उसे कहता है कि हाँ, मैं तुम लोगों के ऊपर भरोसा करता हूँ। जिसके बाद हम लोग देखते हैं कि एक बाउल के सामने की तरफ एक पत्ता रखा हुआ था जो अचानक से उड़ते हुए ब्लैंड भाई के बाउल के अंदर आ जाता है, जिसको ब्लैंड भाई खा लेता है और वो उसे खाते हुए फैन को शुक्रिया कहता है उसके ऊपर ट्रस्ट करने के लिए। जिसके बाद हम लोग देखते हैं कि ब्लैंड भाई के अंदर से भी मैजिकल पावर निकलने लगती है, यानी कि ब्लैंड भाई के पास भी उसकी पावर्स आ गई हैं। शाम के टाइम जब फैन इधर उधर घूम रहा था तब उसे किसी एक कमरे से आवाज आती है और जब वो अंदर जाके देखता है तब वो देखता है कि लिटिल सांजी एक मैप बना रहा था। जिसके बाद वो हथौड़ा ढूंढने की कोशिश करता है तो फैन उसके हाथों में हथौड़ा दे देता है और वो लिटिल सांजी से कहता है कि तुम अपना काम जारी रखो, मैं दूसरे लोगों के पास जाता हूँ। फैन जैसे ही वहां से जाता है तो लिटिल सांजी खांसने लगता है और उसे चक्कर आते हैं और वो नीचे गिर जाता है, लेकिन नीचे गिरने से पहले वो अपनी एक उंगली पे खड़ा हो जाता है, जिसके बाद वो एक इविल स्माइल करता है, यानी कि इसके पास भी इसकी पावर्स आ गई हैं। और पता नहीं क्यों मैं जब भी इन लोगों की ऐसी स्माइल देखता हूँ मुझे फैन के लिए दिल से बुरा लगता है। जिसके बाद फैन जब किसी कमरे के अंदर जाता है तब उसका पैर चौखट से लड़खड़ा जाता है और वो डायरेक्ट नियांग की चेस्ट के ऊपर जाके गिरता है। जिसके बाद फैन शर्माते हुए पीछे उठता है और उससे पूछता है कि तुम यहाँ पे क्या कर रही हो। नियांग उसे बताती है कि छह महीनों से जब तक आप कोमा में थे तो हमने आपके लिए काफी ज्यादा कपड़े बनाए थे। जिसके बाद नियांग फैन को वो कपड़े भी पहना देती है और फैन उससे कहता है कि मेरे कोई भी पेरेंट्स नहीं है, इसीलिए आज तक किसी ने भी मेरे लिए नए कपड़े नहीं बनाए हैं। नियांग फैन का हाथ पकड़ लेती है और उससे कहती है कि जब तक आप चाहें तो मैं आपकी मदर का रोल भी प्ले कर सकती हूँ, क्योंकि मैं रोल प्ले करने में काफी माहिर हूँ। जिससे फैन अपने मन में सोचता है कि इन डेविल्स के मुकाबले में मेरा दिल सच में बहुत प्योर है। तभी वहाँ पे अचानक से ब्लैंड भाई आ जाता है, जिससे नियांग काफी गुस्सा हो जाती है कि ब्लैंड भाई ने वहाँ पे आके सारा मूड खराब कर दिया था जो कि नियांग ने अभी तक बनाया था। ब्लैंड भाई नियांग से कहता है कि दरवाजे के सामने कुछ हुआ है ओकासा।
जब वो लोग एंट्रेंस पे जाते हैं तब उन्हें पता चलता है कि आर्मी की तरफ से ऑफिसर जू आए थे, जो कि वहां पे आए थे ये बताने के लिए कि हुताओ सिटी वॉर के अंदर जाने वाली है और क्योंकि सोल्जर्स की कमी पड़ रही है इसीलिए हर किसी को अपनी तरफ से कुछ लोगों को भेजना पड़ेगा। निकिन नियांग ऑफिसर से कहती है कि उनका ली मर्चेंट्स के साथ भाग चुका है और जो कि मिंग है वो काफी बीमार है, लेकिन ऑफिसर जो उसकी बिल्कुल भी बात नहीं सुनता है और वहां से जाते हुए कहता है कि ये एक ऑर्डर है कि जितने भी लोग यहाँ पे बचे हुए हैं उन दोनों को छोड़ के वो सभी वॉर के अंदर जाएंगे। फैन अपने मन में सोचता है कि यहाँ पे सच में बड़ी प्रॉब्लम आ गई है। तभी वहाँ पे ब्लैंड भाई आता है जो कि कहता है कि हमारे सामने दो रास्ते हैं, या तो हम लोग फाइट के लिए जाएं या फिर अपना सामान पैक करके हुताओ सिटी से भाग चलें। लेकिन फैन उन लोगों से कहता है कि हम लोग यहाँ से नहीं जाएंगे, भले ही चाहे हम लोग जो भी कर लें, लेकिन तुम लोगों ने यहाँ पे अपना बिजनेस बनाया है और हुताओ सिटी ही हमारे प्लान का पहला चरण है, इसीलिए गिव अप करना इतना आसान नहीं होगा और वैसे भी बगावत का झंडा उठाना इतना आसान नहीं है। इसके बाद ये बात तय हो जाती है कि ब्लैंड भाई और बाकी सभी लोग फैन के साथ फाइट करने के लिए वॉर में जाएंगे, लेकिन ब्लैंड भाई को ये अच्छे से पता था कि फैन ऐसा बंदा नहीं है और उसने जरूर उन लोगों से ज्यादा दूर तक सोच रखा होगा। इसके बाद अगला सीन डायरेक्ट वॉर के कैंप का होता है। लियांग चेंग फैन को बताता है कि यहाँ पे बहुत सारी प्रॉब्लम्स हैं, जैसे कि उन लोगों को यहाँ पे सिर्फ सामान सप्लाई करने के लिए लाया गया था, लेकिन उन लोगों के सामने कोई भी मार्चिंग टीम नहीं है, यानी कि जो अटैक करती है, और अगर सामने की तरफ से दुश्मन इन लोगों के ऊपर अटैक करते हैं तो वो सभी लोग सिर्फ चारे की तरह इस्तेमाल किए जाएंगे। और दूसरी बात, वॉर के अंदर कोई भी ज्यादा सोल्जर्स नहीं है, बल्कि सिर्फ नॉर्मल लोग हैं और किसान हैं जिनके पास कोई भी हथियार नहीं है। और तभी वहाँ पे लिटिल सांजी आता है और वो फैन को बताता है कि यहाँ पे एक और प्रॉब्लम है कि जब वो राशन के बोरियां चेक करने के लिए गया था तब उसे पता चला कि बोरियों के अंदर सिर्फ पत्थर भरे हुए हैं और खाने के लिए ज्यादा खाना नहीं है। इसके बाद अगला सीन कुछ दिनों बाद का होता है और हम लोग देखते हैं कि रात के दौरान एक गार्ड पहरेदारी कर रहा था और तभी उसके पीछे कोई से आता है और उसके ऊपर अटैक करके उसे मार देता है। इसके बाद वहाँ पे और भी लुटेरे आते हैं और वो एक एक करके हर कैंप के अंदर जाने लगते हैं, लेकिन उनमें से एक लुटेरे की किस्मत काफी खराब थी क्योंकि एक कैंप के अंदर लियांग चेन था जो कि उसका गला पकड़ लेता है। बाहर की तरफ लिटिल सांसी दो बारबेरियन लुटेरों के ऊपर अटैक करके उन्हें मार देता है। लियांग चेंग उसे ऑर्डर देता है कि इन दोनों के गले काट दो, और जिसके बाद फैन भी वहां पे बाहर आ जाता है, लेकिन तभी उन दोनों को दिखाई देता है कि आसमान में एक भाला उड़ते हुए आ रहा है। जिसके बाद वहां पे पूरे लुटेरों की फौज आ जाती है जो उनके ऊपर चुपके से अटैक कर रही थी। इसके बाद वो तीनों कहीं पे छुप जाते हैं और फैन को अच्छे से पता है कि उन लोगों का चारे की तरह इस्तेमाल किया गया है और क्योंकि मछली फंस चुकी है इसीलिए शिकारी भी यहाँ पे जल्दी ही आता होगा। लिटिल सांजी फैन से कहता है कि मास्टर यहाँ पे खतरा बढ़ रहा है तो हम लोग यहाँ से चुपके से निकल क्यों नहीं जाते हैं। लेकिन फैन उसे बताता है कि बारबेरियन का जो लीडर है अगर उसके गले के ऊपर काफी बड़ा इनाम लगा हुआ है, अगर इसीलिए हम उसे मार देते हैं तो हमें काफी कुछ मिलेगा। लेकिन जल्दी ही वो लोग बारबेरियन की नजर में आ जाते हैं, जिसके बाद वो उनके ऊपर अटैक कर देता है। लिटिल सांजी जल्दी से आगे बढ़ता है और वो अपने दोनों डैगर लेके उसके गले को काट देता है, जिससे वो सोल्जर तो मर जाता है, लेकिन जो उसका घोड़ा था वो अभी भी उनकी तरफ आगे बढ़ रहा था। और जैसा कि हमें पता है कि बारबेरियंस काफी शक्तिशाली होते हैं, इसीलिए उनका घोड़ा भी काफी शक्तिशाली था।
लेकिन लियांग चंग आगे से अपनी सुपरनेचुरल पावर्स का इस्तेमाल करता है और उस घोड़े के मुंह के ऊपर एक जोरदार घूंसा मारता है, जिससे वो घोड़ा वहीं पे चारों खाने चित हो जाता है। जिसके बाद लियांग चंग उस सोल्जर को कॉलर से पकड़ के नीचे गिरा देता है और मास्टर को आवाज लगाता है। जिसके बाद फैन आगे बढ़ता है और वो अपनी तलवार के साथ उस सोल्जर के गले को काट देता है और उसके खून को चखते हुए कहता है कि आश्चर्य से इसका स्वाद मीठा है। फैन सबसे पहले शौक हो जाता है कि उसने किसी को मार दिया है, लेकिन वो बाद में इविल स्माइल करते हुए कहता है कि ये इतना बुरा भी नहीं है। लिटिल सांजी फैन से कहता है कि मास्टर आपने पहली बार किसी को मारा है, लेकिन जैसे जैसे आपको इसकी आदत होती जाएगी तो आपको इन सभी चीजों में मजा आने लगेगा। बाद फैन अपने मन में सोचता है कि एक भेड़िया कभी भी भेड़ को अपना लीडर बनने नहीं देगा, इसीलिए अच्छा यही होगा कि एक वुल्फ सच में वुल्फ बन जाए। बाद वहाँ पे हुताओ आर्मी आ जाती है जो कि बैंडिट्स के साथ फाइट करना शुरू करती है। सांजी कहता है कि हुताओ का आर्मी ऑफिसर सच में रूथलेस है, उसने बाकी सभी लोगों को एक चारे की तरह इस्तेमाल किया बड़ी मछली को पकड़ने के लिए। लेकिन लियांगचंग कहता है कि ये इतना आसान नहीं होगा कि वो इतनी बड़ी घुड़ सेना को अकेले संभाल सके। लोगों के ऊपर कोई बंदा भाले से अटैक करता है जो कि और कोई नहीं एक तगड़ा सा बारबेरियन था। जैसे ही वो लोग उसे डॉज कर जाते हैं तो लियांगचंग आगे बढ़ता है जो स्वॉर्ड के साथ उसके ऊपर तेजी से अटैक करता है और वो डायरेक्ट उस बंदे के सर के ऊपर अपनी स्वॉर्ड मारता है, लेकिन उसका सर इतना सख्त था कि लियांगचंग की स्वॉर्ड ही टूट जाती है। बारबेरियन लियांगचंग से कहता है कि तुम्हारी स्वॉर्ड तो टूट चुकी है, जिसके बाद वो डायरेक्ट लियांगचंग के ऊपर अटैक करता है, लेकिन लियांगचंग उसके अटैक को डॉज कर लेता है और उससे कहता है कि वैसे भी मुझे स्वॉर्ड चलाना बिल्कुल नहीं आता है। बाद वो बारबेरियन लियांगचंग के ऊपर अपने कंधे से अटैक करता है, लेकिन वो ये देख के हैरान हो जाता है कि हुताओ सिटी का एक नॉर्मल सा बंदा उसके इतने तगड़े अटैक के सामने खड़ा रहा। लेकिन तभी अचानक से लियांगचंग अपने हाथ का इस्तेमाल करता है और वो अपने हाथ को उस बारबेरियन के सीने के आर पार कर देता है। लियांगचंग उसे कहता है कि मैं ज्यादातर अपने नाखूनों का इस्तेमाल करता हूँ, लेकिन तभी अचानक से लियांगचंग के ऊपर कोई तीर से अटैक करता है जो उसके हाथ के अंदर घुस जाता है। इसी बात का फायदा उठाता है और वो लियांगचंग के ऊपर लात मार के उसे पीछे फेंक देता है। वाला बारबेरियन दूसरे बारबेरियन से कहता है कि संभल के रहना, उसके साथ कुछ तो गड़बड़ है। नॉर्मल तरीके से मेरा तीर किसी भी इंसान के हाथ के आर पार जा सकता है, लेकिन वो सिर्फ उसके हाथ के अंदर ही घुसा है। लिटिल सांजी उसके पीछे अचानक से आता है और उसकी पीठ के अंदर अपने दोनों डैगर घुसा देता है, जिसी के साथ लिटिल सांजी अपने दोनों डैगर्स को नीचे खींचता है और उसकी पूरी पीठ को चीर देता है। कि जो बारबेरियन लियांग चंग के साथ फाइट कर रहा था वो उसको पकड़ लेता है और वो अपनी शॉट के साथ उसके गले को काटने ही वाला था, लेकिन तभी फैन उसके ऊपर अचानक से वार करता है। बारबेरियन जल्दी से लियांग चंग को पीछे फेंक देता है और वो अपने हाथ के साथ फैन के ऊपर अटैक करता है, लेकिन अचानक से उसके मुंह से खून बहने लगता है और उसे पता चलता है कि जब लियांग चंग ने उसके ऊपर अटैक किया था तब उसने अपने हाथों से उसके अंदर पॉइजन डाल दिया था। फैन इसी बात का फायदा उठाता है और वो एक ही झटके में उस बारबेरियन की गर्दन को काट देता है। हम लोग देखते हैं कि फैन इतना सब करने के बाद काफी थक चुका था और वो अपने घुटनों पे बैठ जाता है, लेकिन तभी लियांग चेन उसके सामने आता है और वो अपना हाथ देके फैन को फिर से खड़ा करता है, जिससे लियांग चेन को तब के बारे में याद आता है जब ब्लैंड बे ने उसे कहा था कि मुझे पता है कि तुम लोग ये नहीं सोचते हो कि मास्टर इतना आगे जा सकता है, लेकिन इस बात को कभी भी मत भूलना कि उसने ही हमें बनाया है। ये दुनिया एक पिंजड़े की तरह है, तो फिर मास्टर जिस पिंजड़े में रहता है वो तो सदियों तक बंद रहा होगा। और इसके अलावा हमें मास्टर को एक ऐसी जगह देनी है जहाँ पे वो फ्रीली अपने आप को डेवलप कर सके। जिसने हमें क्रिएट किया है वो पक्का हम लोगों को लीड कर सकता है कि कैसे हम लोग आगे बढ़ सकते हैं, और मास्टर को फॉलो करना ही सबसे अच्छा और वर्दी होगा। इनको बताता है कि येन आर्मी ने सब कुछ अपने कंट्रोल में ले लिया है, लेकिन फैन उसे कहता है कि हम लोगों को अपने काम देखने चाहिए। जिसके बाद वहाँ पे लिटिल सांजी आता है जो कि मास्टर से कहता है कि हम लोगों ने एक बड़ी मछली पकड़ ली है, क्योंकि वहाँ पे बारबेरियन डिवीजन के चीफ को लेके आ गया था। कहता है कि मैंने इसे जिंदा पकड़ा ताकि हम लोगों को ज्यादा रिवार्ड मिल सके, लेकिन फैन उसे कहता है कि इसने वो सब कुछ देख लिया होगा जो यहाँ पे हुआ है, इसीलिए इसे तुरंत मरना पड़ेगा। जिसके बाद लिटिल सांजी जल्दी से उसकी गर्दन काट देता है। फिर लड़ाई वहीं पे खत्म हो जाती है और उसके बाद ऑफिसर्स वहाँ पे अपने सोल्जर्स को लेके आते हैं। लेकिन जब वो वहाँ पे पहुँचते हैं तब वो देखते हैं कि फैन के लोगों ने पहले ही बारबेरियन चीफ को मार दिया है, यानी कि बड़ी मछली उनके हाथों में लग चुकी है। लेकिन ऑफिसर्स जल्दी से अपने सोल्जर से कहते हैं कि इनको मार दो और इनके हाथों से वो बड़ी मछली यहाँ पे ले आओ। ऑफिसर जो जैसे ही फैन के ऊपर अटैक करने को आगे बढ़ते हैं तो सामने की तरफ से एक बड़ा सा स्लैश आता है जो उनको बीच से काट के निकल जाता है और ऑफिसर जो वहीं पे मारे जाते हैं। जिसके बाद हम लोग देखते हैं कि वहाँ पे आर्मी के सेवेंथ एल्डर और आर्मी के जनरल ली कियान आती है और मुझे इस लड़की से ज्यादा इसकी सवारी पसंद आई है। ली कियान फैन से कहती है कि तुम अपने आप को साफ करो और जल्दी से आके मुझसे मिलना। जिसके बाद हम लोग लियांग चंग और लिटिल सांजी को देखते हैं और ये दोनों इतने कमीने हैं कि इन्होंने फैन को एक ऐसी ट्रिक बताई है जो कोई भी सोच नहीं सकता है। दरअसल लिटिल सांजी ने फैन से कहा है कि अगर कोई लड़की तुमसे कहे कि मिलो आके तो फिर तुम्हें और जल्दी जाना चाहिए, क्योंकि शायद वो लड़की उस समय बात ले रही हो सकती है। मतलब कमीनापन देख रहे हैं उन लोगों का। और लिटिल सांसी ने ऐसा इसलिए किया क्योंकि उसे लगा कि शायद से इससे मास्टर को और भी ज्यादा बेनिफिट्स होंगे। लेकिन ली जियांग उसे बताता है कि अगर ऐसा हुआ तो फिर वो लड़की बाद में मास्टर के टुकड़े टुकड़े करवाने का ऑर्डर दे देगी। इसके बाद हम लोग फैन को देखते हैं जो जाके ली कियान से मिलता है। ली कियान उसे कहती है कि तुमने आर्मी के अंदर काफी ज्यादा कॉन्ट्रीब्यूट किया है, इसीलिए मैं तुम्हें रिवॉर्ड देना चाहती हूँ, लेकिन तुम्हें इन दोनों रिवॉर्ड में से सिर्फ एक को चुनना पड़ेगा। सबसे पहला रिवॉर्ड ये है कि तुम मेरी फैमिली के मेंबर बन सकते हो, जिससे तुम्हें फ्यूचर में काफी फायदा होगा। और दूसरा रिवॉर्ड ये है कि तुम होताओ सिटी के आर्मी ऑफिसर बन सकते हो। लेकिन वो लड़की बाद में फैन की तरफ देखती है और उससे कहती है कि चलो छोड़ो, तुम मेरे साथ मेरी फैमिली के मेंबर बन रहे हो और तुम मेरे साथ चलोगे। लेकिन फैन वहां पे उस लड़की से कहता है कि मैं होताओ सिटी को चूज करता हूँ। इसे ली कियान गुस्सा हो जाती है और उससे कहती है क्या तुम मेरी फैमिली को नीचा दिखा रहे हो। लेकिन फैन उसे कहता है कि होताओ सिटी मेरी जगह है, मैं वहीं पे पैदा हुआ हूँ तो मैं उस जगह को छोड़ नहीं सकता हूँ। और वो अपने मन में सोचता है कि मैं मेंटली इतना भी कमजोर नहीं हूँ कि मैं तुम्हारे साथ चल के तुम्हारी फैमिली का नौकर बनूंगा। और दूसरी तरफ मेरे पास मेरे सात किंग्स हैं जो कि मेरे अंदर कमांड के अंदर हैं।
इसके बाद हम लोग मिंग को देखते हैं, जो कि और कुछ नहीं, बस पैसे कमाने के लिए गैंग्स को निपटा रहा था, जो कि हुताओ सिटी के अंदर रहती हैं और इसके शरीर के अंदर तलवारें देखो कितनी घुसी हुई हैं। उसी जगह पे ब्लैंड भाई भी था, जो कि मिंग से कहता है कि मास्टर आज ना तो कल आ ही जाएंगे, लेकिन हमें छोटी छोटी चीजें खत्म कर लेनी चाहिए। मिंग ब्लैंड भाई से पूछता है कि कार्ट गैंग के बारे में क्या हुआ। ब्लैंड भाई उसे बताता है कि मैंने उसको नियांग के ऊपर छोड़ दिया है, अब तक तो वो काम खत्म भी हो चुका होगा। जिसके बाद हम लोग देखते हैं कि कार्ट गैंग की हालत बिल्कुल खराब थी, क्योंकि वहां पे नियांग अपनी पावर्स का इस्तेमाल करके उन सभी को तड़पा रही थी। वो बंदा नियांग से कहता है कि कमीने तूने हमारे साथ क्या किया है, लेकिन नियांग कहती है कि टोफू काफी डिलीशियस था। जिसके बाद वो अपने मन के अंदर सोचते हैं कि मास्टर का बैटल अभी खत्म हुआ होगा या नहीं। इसके बाद हम लोग देखते हैं कि वो लोग अभी भी घोड़े से अपने सिटी की तरफ वापस जा रहे थे, लेकिन सफर के दौरान उन्हें काफी जगह पे रुकना पड़ता है। लेकिन अचानक से उन तीनों को किसी की आने की आवाज सुनाई देती है और वो तीनों अलर्ट हो जाते हैं। और जब वो सामने देखते हैं तो सामने की तरफ से एक लड़की दो बच्चों और दो सोल्जर्स को लेके आ रही थी, जो बेशक बारबेरियंस थे। और वो लड़की कहती है कि हमें एक जगह की जरूरत पड़ेगी, इसीलिए हमें यहीं पे रुकना चाहिए। जिसके बाद वो लड़की फैन के बगल में ही कैंप लगा लेती है और वो उन्हें पीने के लिए पानी देती है। लेकिन फैन काफी समझदार था और वो अपने मन में सोचता है कि पानी देने से पहले तुम्हें खुद पीना चाहिए कि कहीं तुमने उसके अंदर कोई जहर न मिलाया हो। वो लड़की सबसे पहले पानी पीती है और उन्हें बताती है कि वो बारबेरियन मास्टर की चीफ है, वो भी बारबेरियन रॉयल फैमिली हाल ई की। और जो दो बच्चे उसके साथ ट्रैवल कर रहे हैं वो सौताओ ट्राइब के हेड के ग्रैंड चिल्ड्रन हैं। फैन अपने मन में सोचता है कि उसने ली कियान से सुन रखा था कि सताओ ट्राइब उनका दुश्मन है और फैन अपने मन में सोचता है कि हम आखिरकार किसी दुश्मन से टकरा ही गए। वो लड़की फैन से कहती है कि तुम्हारे घोड़ों के ऊपर ली फैमिली की सील लगी हुई है, क्या तुम लोग ली फैमिली के मेंबर हो? और वो लड़की फैन के ऊपर चिल्लाते हुए कहती है कि तुम सच में ली फैमिली के मेंबर हो और तुमने सच में अच्छा काम किया है हम लोगों को यहाँ पे रोक के। लेकिन फैन उसे कहता है कि यहाँ पे जरूर कोई गलतफहमी हुई होगी और हम लोग ली फैमिली के मेंबर बिल्कुल भी नहीं हैं। जिसके बाद हम लोग देखते हैं कि उस लड़की के साथ दो जो सोल्जर्स थे उन्होंने उस पानी को पी लिया था, जिसके बाद उनके मुंह से झाग बाहर निकलने लगता है और वो लड़की वहां पे बारबेरियन कर्स का इस्तेमाल करती है और उन दोनों सोल्जर्स को अनडेड में बदल देती है, यानी कि ज़ॉम्बीज। और वो तीनों भी फाइट करने के लिए रेडी हो जाते हैं। लेकिन फैन लियांग चेंग से कहता है कि जाओ अपने फैमिली मेंबर्स को हेलो बोलो, क्योंकि दरअसल लियांग चेंग भी एक अनडेड है। इसके बाद वो दोनों सोल्जर उन तीनों के ऊपर अटैक करने को आगे बढ़ते हैं, लेकिन हम लोग देखते हैं कि लियांग चेंग अपने मुंह से अपना मास्क हटाता है, जिसके बाद वो वहां पे एक तगड़ी सी दहाड़ मारता है और वो दहाड़ इतनी शक्तिशाली थी कि उस लड़की का कर्स वहीं पे टूट जाता है। लेकिन वो लड़की अभी भी हार नहीं मानती है और वो लड़की अपनी बारबेरियन कर्स आइस को ओपन करती है, जिससे वो लियांग चेंग के ओरिजिन का पता लगा सके कि कैसे उसने इस लड़की के कर्स को तोड़ दिया। लेकिन जब वो लड़की लियांग चेंग के ओरिजिन को देखने की कोशिश करती है तब उसकी आंखें फट जाती हैं, क्योंकि लियांग चेंग कोई ऐसा वैसा अनडेड नहीं है, वो किंग ऑफ अनडेड है। इसके बाद वो लड़की इतना समझ जाती है कि उसके सोल्जर उसके कंट्रोल में नहीं है और अब वो लियांग चेंग के कंट्रोल में जा चुके हैं। इसके बाद लियांग चेंग वहां पे फिर से एक दहाड़ मारता है, जिससे वो दोनों सोल्जर्स उसके कमान को मारने लगते हैं और वो दोनों सोल्जर उस लड़की के ऊपर अटैक करने को आगे बढ़ने जाते हैं।
लेकिन वो लड़की उन दोनों सोल्जर्स के अटैक को डिफेंड कर लेती है और वो उन दोनों बच्चों को लेके वहां से भागने लगती है। लेकिन तभी लिटिल सांजी उस लड़की के ऊपर अटैक करता है, लेकिन उस लड़की का जो रोप था वो भी काफी अजीब था और वो उल्टा ही लिटिल सांजी के ऊपर अटैक कर देता है, जिससे लिटिल सांजी काफी पीछे हट जाता है। इसके बाद वो लड़की वहां से भागने लगती है, लेकिन फैन उसके सामने ही खड़ा था और वो अपने मन में सोचता है कि मैं तो बस दिखावा करना चाहता था कि मैंने इस लड़की को काट दिया है, लेकिन ऐसा लगता है कि अब सच में करना पड़ेगा। लेकिन वो लड़की काफी चालाक थी और वो उस छोटी बच्ची को फैन की तरफ आगे बढ़ा देती है, क्योंकि फैन एक बच्चे को नहीं मार सकता था, इसीलिए वो अपनी शॉट को टर्न कर देता है। तो उस छोटे बच्चे की जान बच जाती है और वो छोटे बच्चे नीचे गिर जाती है। लेकिन वो लड़की इसी बात का फायदा उठाती है और वो फैन के तलवार को पकड़ के उसी का गला काटने की कोशिश करती है। वो लड़की फैन का गला काटती कि उससे पहले ही वो दोनों सोल्जर उसके ऊपर अटैक करते हैं, जिससे फैन की जान बाल बाल बच जाती है। बाद वो लड़की वहां से भागने की कोशिश करती है। लिटिल सांसी आगे बढ़ता है, जो कि अपने डैगर के साथ डैगर को उस लड़की की पीठ के अंदर घुसा देता है, लेकिन वो लड़की लिटिल सांजी के ऊपर लात मार के वहां से भाग जाती है। लिटिल सांजी उसका पीछा करने की कोशिश तो करता है, लेकिन लियांग चेंग उसे रोक देता है और उसे बताता है कि उसके पास अब इतनी एनर्जी नहीं बची है कि वो ज़ॉम्बी क्रॉप्स को फिर से कंट्रोल कर सके। इसके बाद लिटिल सांजी फैन की तारीफ करता है और उससे कहता है कि मास्टर आप तो काफी चालाक थे, आपने पहले ही उसके बारे में अंदाजा लगा लिया था। लेकिन फैन उसे कहता है कि लेकिन मैं फिर भी उसे रोक नहीं सका, लेकिन तुम्हारा डैगर जहर से लदा हुआ था ना। जिसपे लिटिल सांसी कहता है मास्टर आप तो सच में काफी चालाक हैं। फिर हम देखते हैं कि वो लड़की अपनी जान बचा के भाग गई थी, लेकिन उसे भी पता चल जाता है कि जो डैगर उसकी पीठ में घुसा हुआ है उसके अंदर जहर लगा हुआ है। और तभी वो लड़की एक ऐसे ग्रुप से मिल जाती है जो कि बारबेरियंस का ही था और वो लड़की उन्हें पहचान जाती है। वो लड़की उन लोगों से कहती है कि अपने लीडर को तुरंत बताओ कि यहाँ पे ली फैमिली के मेंबर्स हैं जो कि ज्यादा नहीं है, इसीलिए हम उन्हें तुरंत ही खत्म कर सकते हैं। और वो लोग ऐसा करने के लिए वहां से चले जाते हैं। लेकिन हम लोग देखते हैं कि एक बंदा वहां पे खड़ा होकर अभी भी उस लड़की को देखे जा रहा था। वो लड़की कहती है कि तुम क्या देख रहे हो। इसके बाद जब वो बंदा अपनी टोपी उतारता है तब हमें पता चलता है कि वो बंदा और कोई नहीं बल्कि वुड कटर फैन ली है। जिसके बाद उस लड़की के साथ आगे क्या होगा ये बताने की जरूरत नहीं है। जिसके बाद हम लोग देखते हैं कि ली जाके फैन के ग्रुप से मिल जाता है और वो उन लोगों को बताता है कि उसने लिटिल सांची के डैगर को देख के पहचान लिया था। जिसके बाद वो उन्हें ये भी बता देता है कि उसने उस लड़की का काम तमाम कर दिया है। फैन अपने मन में सोचता है कि उसने उन दोनों बच्चों को नहीं मारा, नहीं तो शायद सदियों बाद उनकी जनरेशन उनसे बदला लेने वापस आ सकती है। जिसके बाद हम लोग देखते हैं कि फैन जब अपने घर पे पहुंचता है तब उसे पता चलता है कि पूरा घर पहले से ही खाली है। जिसके बाद वहां पे एक सर्वेंट भागते हुए आता है और वो उन लोगों को बताता है कि बाकी सभी लोग यहाँ से गए हैं एक नया घर खरीदने के लिए, क्योंकि अब ये घर उनके रहने के लिए काफी छोटा पड़ रहा है। जिसके बाद हम उन तीनों को एक साथ देखते हैं जहाँ पे वो लोग अपने नए घर पे थे और वो लोग इस बारे में बात कर रहे थे कि अब वो लोग पैसा आगे कैसे कमाएंगे, क्योंकि गैंग्स को मारने के बाद सारे गैंग्स तो खत्म ही हो चुकी हैं। इसीलिए नियांग उन लोगों को सजेस्ट करती है कि हम लोगों को साबुन बना के पैसे कमाने चाहिए।
जिसके बाद एक सर्वेंट आके नियांग को बताता है कि मास्टर वापस आ गए हैं। जिसके बाद हम लोग देखते हैं कि नियांग ने फ़ैन के लिए एक खास इंतज़ाम किया था, जो कि हम देखते हैं कि फ़ैन जब नहा रहा था तब उसको नहाने में लड़कियाँ मदद कर रही थी, वो भी तीन। जिसके बाद हम लोगों को पता चलता है कि नियांग ने ऐसा सिर्फ़ ब्लाइंड बाई के कहने पे किया था। ब्लाइंड बाई कहता है कि मास्टर को फ्रूट्स का एंजॉय करने दो जो उनकी टीम कर रही है, लेकिन मिंग उसे कहता है कि अगर मास्टर को ये पसंद नहीं आया तो फिर तुम खून के आँसू रोओगे। जिसके बाद वहाँ पे फैन आता है और वो उन लोगों से कहता है कि हमें काम की बातें करनी चाहिए। जिसके बाद हम लोग देखते हैं कि लिटिल सांसी उन सभी लोगों को बता रहा था कि मास्टर ने कैसे उस लड़की को रोका। के बाद ब्लैंड भाई फैन के पास आता है और उसे बताता है कि उसने हाउती सिटी के बाहर बहुत सी चीजें स्थापित करने का प्लान बनाया है और वह फैन से ये जानना चाहता है कि ये प्लान ठीक रहेगा या नहीं। फैन अपने मन में सोचता है कि ब्लाइंड भाई के पास ऐसी पावर्स हैं कि वो पता लगा सकता है कि मैं पहले ही सो चुका हूँ। इसीलिए फैन अपने मन में सोचता है कि उसे बिल्कुल एक एम्परर की तरह एक्टिंग करनी पड़ेगी और पूरे कमरे को अपने ही दम पे उठाना पड़ेगा। जिसके बाद फैन एक एम्परर वाली एक्टिंग करते हुए कहता है कि स्टेबिलेशन का इस्तेमाल कैसे किया जाएगा और वैसे भी हम लोगों को अपनी पावर हाउथ सिटी के अंदर बढ़ानी ही है, तो इसे कंटिन्यू रखो और मैं इन सभी चीजों का काम तुम्हारे ऊपर सौंपता हूँ। तभी लियांगचंग कहता है कि हम लोगों को जो रिवॉर्ड के तौर पे 300 घोड़े मिले थे जो कि हमने हाउथू सिटी के अंदर दे दिए हैं, वो बेकार नहीं जाएगा। जिसपे ब्लैंड भाई बताता है कि हाउथू सिटी के अंदर जो घोड़े हम लोगों ने दिए हैं तो आर्मी भले ही यान किंगडम के लिए काम करती हो, लेकिन वो पूरी आर्मी हमारे लिए लॉयल रहेगी। लिटिल सांसी पूछता है तो फिर तुम्हारा क्या ये मतलब है कि वो पूरी आर्मी हमारे मास्टर की है? इस पे ब्लैंड भाई कहता है कि हाँ। बाद ब्लैंड भाई हर किसी को उसके उसके काम थमा देता है, सिर्फ मिंग को छोड़ के। इसीलिए मिंग ब्लैंड भाई से पूछता है मैं क्या करूं, जिसपे ब्लैंड भाई उसे कहता है कि तुम्हारे लिए बहुत ही जरूरी काम है, जो 300 घोड़े हमें मिले हैं उन्हें खिलाने के लिए पैसे तो चाहिए ना, इसीलिए जल्दी से जाओ और कुछ साबुन यहाँ पे लेके आओ। के बाद हम लोग देखते हैं कि लियांग चंग फ्रैंक की ट्रेनिंग करवा रहा था और कुछ ही दिनों में ही फ्रैंक काफी ज्यादा हेल्दी हो जाता है और अपनी फिजिकल एबिलिटी का भी इस्तेमाल करने लगता है। इसके बाद फ्रैंक का फिजिकल ट्रेनिंग सेशन खत्म हो जाता है और वो नहाने के लिए चला जाता है। जिसके बाद वहाँ पे नियांग और मिंग आते हैं जो कि इस बारे में बात कर रहे थे कि सबसे पहले वो लोग साबुन बनाएंगे और उसे बेचेंगे, जिसके बाद वो लोग परफ्यूम बनाएंगे और उसे बेचेंगे और इसी तरह से वो लोग प्रोडक्ट बनाते जाएंगे और पैसों का पहाड़ खड़ा कर देंगे। लेकिन तभी नियांग देखती है कि मास्टर वहां से जा चुके हैं। जिसके बाद वो मास्टर के पीछे भागते हुए कहती है कि मास्टर मैं भी आ रही हूँ, मैं आपको मसाज देना चाहती हूँ। जिसके बाद मिंग लियांग चंग से पूछता है क्या तुम्हारा ऑरा बढ़ा? इस पे लियांग चंग मना कर देता है और कहता है कि बिल्कुल भी नहीं। मिंग कहता है कि ऐसा लगता है कि हमें अपने हार्डवर्क के ऊपर बिल्कुल भी भरोसा नहीं करना चाहिए, हमारे साथ शायद से कोई दिक्कत हो रही है। जिसके बाद वहाँ पे ब्लाइंड भाई आता है और वो उन लोगों से कहता है कि मुझे लगता है कि तुम लोग कुछ ज्यादा ही क्लोज हो, लेकिन आज रात हम लोग खास मीटिंग करने वाले हैं जिसपे तुम सभी लोगों को आना पड़ेगा। जिसके बाद अगला सीन डायरेक्ट मीटिंग का होता है और ब्लैंड भाई उन लोगों को बताता है कि आज की मीटिंग का काम है वो है मास्टर की कल्टीवेशन। जिसके बाद लियांग चेंग उन लोगों को बताता है कि मास्टर की कल्टीवेशन कुछ दिनों से बढ़ती ही जा रही है और अगर ऐसा ही चलता रहा तो इसमें कोई शक नहीं है कि मास्टर के पास बहुत ज्यादा कल्टीवेशन लेवल है।
जिसके बाद प्लान भाई उन लोगों से कहता है कि मैं हमेशा सोचता हूँ कि हमारी ताकत और मास्टर के बीच में क्या रिश्ता है, क्योंकि जैसे ही मास्टर जागे तो हम लोगों को हमारी पावर्स तो मिल गई, लेकिन वो एक इंच तक नहीं बढ़ रही है, चाहे हम लोग जो भी कर लें। नियांग उसे कहती है कि तुमने क्या ढूंढना है, जरा साफ साफ बताओगे। जिस पर ब्लैंड भाई उन लोगों को बताता है कि हमारी ताकत का रिकवर होना मास्टर की स्ट्रेंथ के ऊपर डिपेंड करता है। बेसिकली अगर फैन का लेवल वन है तो इन लोगों का भी लेवल वन रहेगा और ये लोग कभी भी फैन के ऊपर नहीं जा सकते हैं। मिंग कहता है कि मास्टर की ग्रोथ उनके ऊपर डिपेंड करती है, लेकिन जो ताकत हमारे पास है वो कभी भी मास्टर को सरपास नहीं कर सकती है। लेकिन तभी फाइनली वहाँ पे एक ऐसी बात कहता है जिससे सभी लोग हैरान हो जाते हैं। फाइनली कहता है कि अगर मैं मास्टर के टुकड़े टुकड़े कर दूं तो क्या हम लोगों के ऊपर से जाब्ती हट जाएगी, जिससे वो सभी लोग और भी ज्यादा हैरान हो जाते हैं। और इसी के साथ ही ये एपिसोड यहीं पे खत्म हो जाता है। तो देखो, मैंने वादा किया था कि मैं गॉड स्लेयर को एक्सप्लेन करूंगा, लेकिन उसे बनाने में थोड़ा सा टाइम लगेगा क्योंकि मैं एक घंटे की वीडियो बनाना चाहता हूँ। और वैसे भी मुझे ये सीरीज हल्की सी पसंद आई क्योंकि इसे देख के ऐसा लगा कि अभी भी कुछ हैं जो कि आर्ट को थोड़ी सी अहमियत देते हैं मानहुआ के अंदर। तो हमारी अगली मुलाकात डायरेक्ट गॉड स्लेयर की वीडियो पे होगी।